नमस्कार दोस्तों, इस डिस्कशन में हम पाँच मई दो हज़ार बाईस के करंट अफेयर के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों को कवर करेंगे। पीडीएफ आप इसकी टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर लीजिएगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक इस वीडियो का जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है वहां पर मिल जाएगा। तो चलो अब आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। उससे पहले ये देखिए आप, इस डिस्कशन में हमने जनवरी दो हज़ार बाईस से लेके एक मई दो हज़ार बाईस तक के इंपॉर्टेंट पचास करंट अफेयर के क्वेश्चनों को कवर किया है। ये क्वेश्चन सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो का लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब ये आज के डिस्कशन का पहला क्वेश्चन है। आजीविका और आय वृद्धि कालिया योजना के लिए कृषक सहायता के तहत किस राज्य सरकार ने तीन मई दो हज़ार बाईस को आठ सौ चार करोड़ रुपए जारी किए हैं? इस क्वेश्चन में जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो दो चीज़ें हैं। सबसे पहले तो ये जो कालिया स्कीम है इसका पूरा नाम क्या है? इसका पूरा नाम है Krushak assistance for livelihood and income augmentation. दूसरा, ये किस राज्य सरकार की स्कीम है? तो ये जो स्कीम है ये है उड़ीसा की। ये आप याद रखिएगा, ए ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही आंसर है उड़ीसा। अब बात करते हैं दूसरे ऑप्शनों की, आसाम। आसाम की सरकार ने मोइत्री योजना और अरुणोदय योजना, ये दोनों स्कीम आसाम सरकार की है। गोवा की सरकार ने पानी बचाओ योजना इसको स्टार्ट किया था और केरल की सरकार ने one school one I A S scheme इसको स्टार्ट किया था। ये जो कालिया स्कीम है ये एग्रीकल्चर सेक्टर को, मतलब जो खेती है उड़ीसा राज्य के अंदर उन उसको बेहतर करने के लिए इस स्कीम को सरकार के द्वारा, उड़ीसा सरकार के द्वारा दो हज़ार उन्नीस में इस स्कीम को लॉन्च किया गया था। एग्जाम में ये पूछा जा सकता है इस स्कीम को कब लॉन्च किया गया, तो दो हज़ार उन्नीस में इस स्कीम को लॉन्च किया गया था। अब उड़ीसा का जो भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर है वो हम कवर कर लेते हैं। पहला पॉइंट, चौबीस नवंबर से पाँच दिसंबर दो हज़ार इक्कीस तक जूनियर पुरुष विश्व कप हॉकी की मेजबानी उड़ीसा राज्य ने की। अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस में उड़ीसा ने राज्य में चौंतीस चिल्ड्रन फ्रेंडली पुलिस स्टेशन स्थापित करने का निर्णय लिया। उड़ीसा के मुख्यमंत्री ने बीजू स्वास्थ्य कल्याण योजना के तहत स्मार्ट स्वास्थ्य कार्ड के वितरण की शुरुआत की। उड़ीसा सरकार ने सड़क सुरक्षा पहल रक्षक शुरू की। उड़ीसा के मुख्यमंत्री ने एक दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को राज्य भर के समाचार पत्रों के फेरी वालों के लिए एक सामाजिक सुरक्षा यो, सुरक्षा योजना की घोषणा की। उड़ीसा सरकार नौ दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को गंजम के गोपालपुर में एक वर्चुअल प्लेटफॉर्म पर technical ammonium nitrate ten manufacturing complex की नींव रखी। उड़ीसा के मुख्यमंत्री ने वायु स्वास्थ्य सेवा की शुरुआत की। उड़ीसा के गंजम ने पाँच जनवरी दो हज़ार बाईस को खुद को बाल विवाह मुक्त जिला घोषित किया। एक काम करते हैं, उड़ीसा का और करंट अफेयर कवर करते हैं।
उड़ीसा में भारत के पहले फायर पार्क का उद्घाटन किया गया। भारत का पहला तूफान अध्ययन परीक्षण मंच टेस्ट बेड उड़ीसा में बनाया जाएगा। भारत की पहली शतरंज एकेडमी उड़ीसा राज्य में बनाई जाएगी। उड़ीसा में रामलिंगेश्वर पार्क का उद्घाटन किया गया। उड़ीसा राज्य सरकार ने सूजल नल मिशन से पेय योजना का उद्घाटन किया। उड़ीसा की सरकार आशीर्वाद योजना को इसको मतलब आशीर्वाद योजना लॉन्च की गई। मगरमच्छों की तीनों प्रजातियों वाला भारत का एकमात्र राज्य उड़ीसा बन गया है। स्वर्ण रेखा सिंचाई परियोजना का संबंध उड़ीसा से है। उनतीस जुलाई दो हज़ार इक्कीस को उड़ीसा ने एक राष्ट्र एक राशन कार्ड योजना लागू की। उड़ीसा ने अपनी स्वास्थ्य कल्याण योजना के तहत स्मार्ट स्वास्थ्य कार्ड के वितरण की स्टार्ट कर दिया है वितरण स्टार्ट कर दिया है। उड़ीसा राज्य में नुआखाई राज्य का एक महत्वपूर्ण कृषि उत्सव ग्यारह सितंबर दो हज़ार इक्कीस को मनाया गया। अब उड़ीसा की लोकेशन देखिए आप, ये है उड़ीसा की लोकेशन। इसके आसपास के राज्यों की बात करें तो आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, चार राज्यों के साथ उड़ीसा की बाउंड्री शेयर होती है। ये बेसिक इन्फॉर्मेशन है। भुवनेश्वर कैपिटल है। एक अप्रैल उन्नीस सौ छत्तीस में फॉर्मेशन हुई थी। नवीन पटनायक मुख्यमंत्री हैं, गणेशी लाल राज्यपाल हैं। कटक में इसकी हाई कोर्ट है, जहाँ के मुख्य न्यायाधीश हैं एस मुरलीधर। तीस जिले हैं, लोकसभा की इक्कीस सीट, राज्यसभा की दस, विधानसभा की एक सौ सैंतालीस सीटें हैं। Bhitarkanika national park, Simlipal national park, Gahirmatha wildlife sanctuary, Satkosia Gorge wildlife sanctuary चारों उड़ीसा में है। चिल्का लेक भी उड़ीसा में है। हीराकुंड डैम महानदी रिवर के किनारे है। मंदिरा डैम शंख रिवर के किनारे है। राउरकेला इसे स्टील सिटी ऑफ उड़ीसा भी कहा जाता है। स्टेट एनिमल है सांभर डियर और स्टेट बर्ड है इंडियन रोलर। तो ये तो थी उड़ीसा की बेसिक इन्फॉर्मेशन। सेकंड क्वेश्चन, देश का पहला क्रिप्टो थीम बेस्ड कैफे कहाँ खोला गया है? ये खोला गया है मध्य प्रदेश के भोपाल में। ए ऑप्शन भोपाल इस क्वेश्चन का सही आंसर है। ये इस बॉक्स में आप देख रहे हैं, ये है मध्य प्रदेश का इंपॉर्टेंट Current Affair जो आपको खुद ही कवर करना है। ये मध्य प्रदेश का और Current Affair है, सिंपल भाषा में लिखा हुआ है। ये लोकेशन है मध्य प्रदेश की, ये बेसिक इन्फॉर्मेशन है, ये आप खुद ही कवर कर लीजिएगा। थर्ड क्वेश्चन, दो हज़ार बाईस में विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस कब मनाया गया? यानी वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे ये कब मनाया जाता है? तो ये हर साल कब मनाया जाता है? तीन मई को मनाया जाता है। तो ये आप याद रखिएगा, तीन मई इस क्वेश्चन का सही आंसर है। बात करें दूसरे ऑप्शन की, तीस अप्रैल। तीस अप्रैल को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तीस अप्रैल को जन औषधि दिवस ये मनाया जाता है। कौन सा मनाया जाता है? आयुष्मान, ये आयुष्मान भारत डे ये मनाया जाता है तीस अप्रैल को। आयुष्मान भारत दिवस ये तीस अप्रैल को मनाया जाता है। यहाँ कर लीजिए आप पच्चीस अप्रैल। पच्चीस अप्रैल को कौन सा दिवस मनाया जाता है? वर्ल्ड मलेरिया डे ये पच्चीस अप्रैल को मनाया जाता है। और दो मई की जगह क्या कर, यहाँ कर लीजिए आप एक मई।
एक मई को इंटरनेशनल लेबर डे ये मनाया जाता है। तो तीस अप्रैल को आयुष्मान भारत दिवस, पच्चीस अप्रैल को वर्ल्ड मलेरिया डे, एक मई को इंटरनेशनल लेबर डे और तीन मई को वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे ये मनाया जाता है। वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे, इसकी आप थीम याद रखिएगा। थीम जो है इसकी दो हज़ार बाईस की थीम है journalism under digital siege, S I E G E. फिर से बोलता हूँ, जर्नलिज्म अंडर डिजिटल सीज, ये दो हज़ार बाईस की थीम है। फोर्थ क्वेश्चन, विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक दो हज़ार बाईस में भारत की रैंक क्या है? देखो ये जो इंडेक्स है, सबसे पहले आप ये जान लीजिए किसके द्वारा जारी किया जाता है। तो पेरिस बेस्ड एक संस्था है, नाम क्या है? Reporters without borders. Reporters without borders के द्वारा ये इंडेक्स जारी किया जाता है। हर साल ये इंडेक्स जारी किया जाता है। अब इसमें एक सौ अस्सी देशों को रैंकिंग दी गई, जिसमें से भारत को जो रैंक प्राप्त हुई है ये हुई है एक सौ पचास, डेढ़ सौ रैंक। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही आंसर है। क्वेश्चन उठता है टॉप किसने किया है, तो टॉप किया है किसने? नॉर्वे ने। नॉर्वे पहले स्थान पर रहा, दूसरे स्थान पर रहा इसमें डेनमार्क, तीसरे पर रहा इसमें स्वीडन। ये आप याद रखिएगा। और पूछा जाए लास्ट स्थान यानी एक सौ अस्सीवां स्थान ये किसका रहा है, तो ये रहा है नॉर्थ कोरिया का। तो भारत को इसमें डेढ़ सौ रैंक मिली है। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही आंसर है। फिफ्थ क्वेश्चन, मई दो हज़ार बाईस में कोयला स्टीला गैस क्षेत्र की खोज कहाँ की गई है, मतलब किस देश में की गई है? तो ये की गई है बांग्लादेश में। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही आंसर है। स्पेन की जो कैपिटल है ये है मैड्रिड। जर्मनी की जो कैपिटल है यह है बर्लिन। फ्रांस की जो कैपिटल है यह है पेरिस। तीनों देशों की कॉमन करेंसी है, नाम क्या है? यूरो। तो ए ऑप्शन बांग्लादेश इस क्वेश्चन का सही आंसर है। ये रही बांग्लादेश की लोकेशन। इसकी ढाका कैपिटल है, यही इसकी लार्जेस्ट सिटी है। बांग्लादेशी टका करेंसी है। अब्दुल हमीद राष्ट्रपति हैं, शेख हसीना प्रधानमंत्री हैं। ये इधर पश्चिम बंगाल, आसाम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, टोटल भारत के पांच राज्य बांग्लादेश के साथ अपनी बाउंड्री शेयर करते हैं। ये फैक्ट आप याद रखिएगा। State of the world forest दो हज़ार बाईस रिपोर्ट के अनुसार पिछले तीस वर्षों में पृथ्वी पर कितने प्रतिशत वन क्षेत्र का नुकसान हुआ है? तो ये हुआ है दस प्रतिशत का। तो ए ऑप्शन दस प्रतिशत इस क्वेश्चन का सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मनिका बत्रा का संबंध किस खेल से है? तो इनका संबंध है टेबल टेनिस से। सेवन्थ क्वेश्चन का सी ऑप्शन टेबल टेनिस इस क्वेश्चन का सही आंसर है। मई दो हज़ार बाईस में M E I T Y मिति के सचिव की भूमिका किसने संभाली? इसका पूरा नाम है ministry of electronics and information technology. तो अलकेश कुमार शर्मा इस क्वेश्चन का सही आंसर है।
एट्थ क्वेश्चन का ए ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही आंसर है। ये फैक्ट आप याद रखेगा। संतोष ट्रॉफी दो हज़ार बाईस का खिताब किसने जीता है? तो ये जीता है केरल ने। नाइन्थ क्वेश्चन का डी ऑप्शन केरल इस क्वेश्चन का सही आंसर है। दो हज़ार बाईस में अंतर्राष्ट्रीय अग्निशामक दिवस यानी इंटरनेशनल फायर फाइटर्स डे कब मनाया गया? तो ये कब मनाया जाता है? ये चार मई को मनाया जाता है। टेंथ क्वेश्चन का डी ऑप्शन चार मई इस क्वेश्चन का सही आंसर है। ये कल के क्वेश्चन है जो आपसे पूछे गए थे। किस राज्य सरकार ने अपनी तरह की पहली जीन बैंक परियोजना को मंजूरी दी? महाराष्ट्र सही आंसर है। किस देश देश के पहले इथेनॉल संयंत्र का उद्घाटन किस राज्य में हुआ? बिहार सही आंसर है। दो हज़ार बाईस में विश्व हास्य दिवस कब मनाया गया? एक मई सही आंसर है। मई दो हज़ार बाईस में किसको प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का सलाहकार नियुक्त किया गया? तरुण कपूर इस क्वेश्चन का सही आंसर है। किस राज्य में किस राज्य के मियाँ का बाड़ा रेलवे स्टेशन का नाम बदल दिया गया है? राजस्थान सही आंसर है। हाल ही में सेमिकॉन इंडिया सम्मेलन दो हज़ार बाईस किस शहर में आयोजित किया गया? तो बेंगलोर जो है ये इस क्वेश्चन का सही आंसर है। ये आज के क्वेश्चन है जिनका आंसर आपको बताना है comment बॉक्स में। मई दो हज़ार बाईस में किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री मितान योजना शुरू की? मेघालय में मेघालय गेम्स दो हज़ार बाईस का कौन सा संस्करण दो मई दो हज़ार बाईस को शिलोंग में विभिन्न खेल सुविधाओं में शुरू हुआ? दो हज़ार बाईस में आयुष्मान भारत दिवस कब मनाया गया? मई दो हज़ार बाईस में किसको उत्तराखंड में कॉर्बेट टाइगर रिजर्व के नए निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया? किस देश के लैंडस्केप गार्डन सीटीओ बर्ल मार्क्स को यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज स्टेटस मिला है? मई दो हज़ार बाईस में किसको सी बी डी टी का नया चेयरमैन नियुक्त किया गया है? तो इन छह क्वेश्चनों का आंसर आपको comment बॉक्स में देना है। फिलहाल इस डिस्कशन को यहीं पे रोकते हैं। Thank you.